तो आज इस श्लोक भगवद गीता का दसवें अध्याय का सोलहवां श्लोक है, बहुत ही सुंदर श्लोक है। वक्तुम अर्हस्य शेषेण दिव्या हि आत्मविभूषित या विभूतिभिः लोकानां इमां त्वं वाप्य तिष्ठसि। वक्तुमर्हस्य शेषेण दिव्या हि आत्मविभूतयः या विभूतिभिः लोकानां इमां त्वं वाप्य तिष्ठसि। वक्तुमर्हस्य शेषेण दिव्या हि आत्मविभूतयः या विभूतिभिः लोकानां इमां त्वं वाप्य तिष्ठसि। शेषेण दिव्या आत्मविभूतयः या विभूतिभिः लोकानां इमां त्वां वाप्य तिष्ठसि। वक्तुमर्हस्य शेषेण विभूतयः लोकानां इमां त्वं वाप्य तिष्ठसि। वक्तुमर्हसि विशेषेण दिव्या हि आत्मविभूतयः या विभूतिभिः लोकानां इमां त्वं वाप्य तिष्ठसि। वक्तुमर्हस्य शेषेण दिव्या हि आत्मविभूतयः या विभूतिभिः लोकानां इमां त्वां यतिष्ठसि। वक्तुमर्हस्य शेषेण दिव्या हि आत्मविभूतयः या विभूतिभिः लोकानां इमां त्वां वाप्य तिष्ठसि।
वक्तुमर्हस्य शेषेण दिव्या आत्मविभूतयः याभिः विभूतिभिः लोकान् इमान् त्वां व्याप्य तिष्ठसि। वक्तुमर्हसि अशेषेण दिव्या आत्मविभूतयः विभूतिभिः लोकान् इमान् त्वां व्याप्य तिष्ठसि। वक्तुम कहने के लिए, अर्हसि योग्य है, अशेषेण विस्तार में, दिव्याः दैवी ही निश्चय ही, आत्म अपना, विभूतयः ऐश्वर्य, या भी जिन विभूति भी ऐश्वर्या लोकान समस्त लोकों को, ईमान इन त्वम आप, व्याप्य व्याप्त होकर, तिष्ठसि स्थित है। अर्थ प्रभुपाद जी के द्वारा तथा तात्पर्य, कृपा करके विस्तार पूर्वक मुझे अपने उन दैवी ऐश्वर्य को बताएं जिनके द्वारा आप इन समस्त लोकों में व्याप्त है। अर्जुन बोल रहे हैं, अर्जुन भगवान से पूछ रहे हैं, हे प्रभु कृपा करके विस्तार पूर्वक मुझे अपने उन दैवी ऐश्वर्यों को बताएं जिनके द्वारा आप इन समस्त लोकों में व्याप्त हैं। तात्पर्य श्रील प्रभुपाद जी के द्वारा इस श्लोक में ऐसा लगता है कि अर्जुन भगवान संबंधी अपने ज्ञान से पहले से संतुष्ट हैं। कृष्ण कृपा से अर्जुन को व्यक्तिगत अनुभव है। बुद्धि तथा ज्ञान और मनुष्य को इन साधनों से जो कुछ भी प्राप्त हो सकता है वह सब प्राप्त है तथा उसने कृष्ण को भगवान के रूप में समझ रखा है, उसे किसी प्रकार का संशय नहीं है। तो भी कृष्ण से अपनी सर्वव्यापकता की व्याख्या करने के लिए अनुरोध करता है। सामान्य जन तथा विशेष रूप से निर्विशेषवादी भगवान की सर्वव्यापकता के विषय में अधिक विचारशील रहते हैं। अतः अर्जुन श्री कृष्ण से पूछता है कि वे अपनी विभिन्न शक्तियों के द्वारा किस प्रकार सर्वव्यापी रूप में विद्यमान रहते हैं। हमें यह जानना चाहिए कि अर्जुन सामान्य लोगों के हित के लिए ही यह सब पूछ रहा है।
अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानञ्जनशलाकया चक्षुर्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूप कदा मह्यं ददाति स्वपकान्तिकं। वन्देऽहं श्रीगुरु श्रीयुतपदकमलं श्रीगुरुन् वैष्णवांश्च श्रीरूपं सागरजातं सगण रघुनाथान्वितं तं सजीवं सावद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्री राधा कृष्णपादान् सगण ललिता श्री विशाखान्ताश्च। हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधो जगतपते गोपेश गोपिका कांत राधा कांत नमस्तुते। तप्त कांचन गौरांगी श्री राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद। Hare Krishna Hare Krishna कृष्णा कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। Hare Krishna Hare Krishna कृष्णा कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। Hare Krishna Hare Krishna कृष्ण कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। तो इस श्लोक में भगवान अर्जुन से जानबूझ करके सारे प्रश्न कर रहे हैं। अर्जुन को पता था भगवान कृष्ण ही भगवान हैं, तो भी उनकी शक्तियों के बारे में पूछना चाहते हैं, जिज्ञासा कर रहे हैं। इस अध्याय में भगवान अपने ऐश्वर्य के बारे में बताते हैं। इसके पहले वाले श्लोक में भगवान बता रहे हैं, परम ब्रह्म परम धाम पवित्रम परमम भवान पुरुषम शाश्वतम दिव्यम आदिदेवमजम विभूम आहुस्त्वात्मृषय सर्वे देवर्षि नारद तथा असितो देवले व्यास स्वयं च ब्रवीत में। अर्जुन कह रहे हैं, हे प्रभु, आप परम भगवान, परम धाम, परम पवित्र, परम सत्य हैं। आप नित्य दिव्य आदि पुरुष अजन्मा तथा महानतम हैं। नारद, आसित केवल तथा व्यास जैसे ऋषि आपकी सत्य की पुष्टि करते हैं और अब आप स्वयं भी मुझसे प्रकट कर रहे हैं।
ये तमाम ऋषियों के द्वारा, नारद ऋषि के द्वारा और व्यास जी के द्वारा भगवान परम भगवान के रूप में प्रकट हुए और ये लोग साक्षी दे रहे हैं कि कृष्ण ही भगवान है। तो भी अल्प बुद्धि वाले भगवान को अजन्मा नहीं समझते हैं। वो सोचते हैं भगवान एक आदरणीय ऑर्डिनरी व्यक्ति थे, देवकी नंदन थे, वसुदेव नंदन थे या यशोदा नंदन थे। एक व्यक्ति के रूप में भगवान को अज्ञानता के कारण लोग समझते हैं। यह हमारा अंधकारमय है। इस चीज को अर्जुन बता रहे हैं कि सारे लोगों ने, ऋषियों ने माना है कि आप भगवान हैं और आप अजन्मा हैं, आपका जन्म नहीं होता है। फिर भी लोग कहते हैं देवकी नंदन, वसुदेव नंदन, यशोदा नंदन। भगवान की ये लीला है। भगवान लीला करने के लिए अवतरित होते हैं, ना कि जन्म लेते हैं। ये जानना बहुत जरूरी है। अगर हम इस चीज को नहीं जान पाए कि भगवान अजन्मा है, भगवान किसी के गर्भ से जन्म नहीं लेते हैं, भगवान अवतरित होते हैं और भगवान का ऐश्वर्य जो है बहुत बड़ा है, वो असाधारण जीव का नहीं हो सकता है। भगवान की शक्ति असीम है, भगवान का नाम असीम है, भगवान का आयुध असीम है, भगवान की जितनी प्रक्रियाएं हैं सब असीम हैं, उसका मुकाबला कोई नहीं कर सकता है। भगवान के आयुध का भी मुकाबला कोई नहीं कर सकता है। जितने भी भगवान के हाथ में आयुध हैं स्वयं भगवान की शक्ति के बराबर हैं। हम भगवान के समान कभी नहीं हो सकते हैं। जीव कभी भगवान नहीं बन सकता है। भगवान का अंश है लेकिन भगवान नहीं बन सकता है। भगवान जीव के रूप में आते हैं अपने लीला प्रकट करने के लिए, और इस लीला को जब तक उनकी लीला चलती रहती है तब तक इस धराधाम पे रहते हैं, लीला समाप्त होते फिर अंतर्ध्यान हो जाते हैं। ये हमें अच्छी तरह से जानना चाहिए कि भगवान की जो है क्रियाएं वो हमारी क्रियाओं से अलग है। भगवान का जन्म भी हमारे जन्म जैसा नहीं होता है। भगवान कार्य भी हमारे कार्य जैसा नहीं करते हैं। भगवान का कार्य जो है बहुत ही बड़ा कार्य होता है, बहुत ही असीम शक्ति होती है। उसके कार्य के बराबर किसी जीव का, किसी योद्धा का कार्य नहीं होता है। भगवान ने जो भी कार्य किया है उसकी हम जीव बराबरी नहीं कर सकते हैं। हम भगवान के अंश जरूर हैं लेकिन हमारी बहुत लघुत्तम मात्रा है।
भगवान असीम है, उनका कोई सीमा नहीं है, हमारी सीमा है। हम आत्मा है, भगवान परमात्मा है। इतना अपने आप को समझना चाहिए कि हमारा स्वरूप भगवान के सामने क्या है। ये बहुत से लोग ऐसा थोड़ी शक्ति प्राप्त कर लेते हैं तो कहते हैं मैं ही भगवान हूँ, मैं भगवान से कम क्या हूँ। लोग उन्हें भगवान मानना भी लगते हैं। किसी भी प्रकार का पत्थर रख करके लोग भगवान मानने लगते हैं, पूजने लगते हैं। यह हमारी मूर्खता है। कृष्णस्तु स्वयं भगवान, कृष्ण ही भगवान है, ऐसा शास्त्र का कथन है। ए, तो भगवान का कार्य, भगवान का जन्म, भगवान का स्वरूप सब चिन्मय है, ये ऑर्डिनरी नहीं है। तो भगवान अपनी लीला प्रकट करने के लिए आते हैं और जब वो प्रकट होते हैं तो अपने चतुर्भुज नारायण के रूप में प्रकट होते हैं। देवकी नंदन उनको कहते हैं, देवकी के पुत्र हैं। लेकिन देवकी माता ने पूर्व जन्म में बड़ी तपस्या की थी। उन्होंने कहा था मुझे पुत्र रूप में चाहिए। तो भगवान प्रकट हुए थे। उन्होंने सोचा कि अब इनको हम तो वरदान देने के लिए प्रकट हो गए हैं तो देना ही पड़ेगा। तो उन्होंने कहा माँ मेरे जैसा तो कोई सृष्टि में है नहीं। बहुत शांति बनाए रखिए, क्या इतना वॉचमैन, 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 क्या आदमी है कि क्या है? ए सिक्योरिटी, अरे तुम रस्सी क्या लपेटने लगता, हल्ला कर रहे हैं लोग। तो भगवान जब इस धराधाम पे आते हैं, जैसे जेल में भगवान आए थे, देवकी और वसुदेव बंद थे कारागार में, तो भगवान वहां पे प्रकट हुए। तो उन्होंने कहा कि मैंने आपको वचन दिया था, आपने दस हजार साल तपस्या किया था, इसलिए मैंने आपको वचन दिया था, इसलिए आपके सामने प्रकट हूँ। अब मैं अपना छोटा रूप बना रहा हूँ। और वसुदेव जी को बताया कि आप मुझे ले जाके नंद महाराज के घर पे रखिए, वहाँ पे पुत्री है उसको लेके आइए। और उस समय वसुदेव जी की वेड़ी जो थी जेल में वो कट गई और जितने दरवान थे, जितने भी सिक्योरिटी थे, सब के सब सो गए। माया देवी ने अपना प्रभाव दिखाया। माया देवी की वजह से सारा जेल और उनका महल सन्नाटा छा गया। और भगवान को लेकर के जब चले हैं यशोदा जी के यहाँ, तो रास्ते में जमुना जी बहुत जोर से फुफकार रही थी और उनका जल स्तर बहुत तेजी से बढ़ रहा था। वसुदेव जी सोच रहे थे कि जमुना जी जाने देंगी कि नहीं जाने देंगी, उनका थोड़ा सा भय लगा, लेकिन भगवान को लेकर के चलने लगे तो उनको साहस हुआ और वो चलते जा रहे थे और गले तक पानी जब चला गया तो भी वसुदेव जी घबराए नहीं। लेकिन जमुना जी चाहती थी कि भगवान प्रकट हुए हैं तो इनका चरण तो स्पर्श करें, और वो इतना अपना उफान दिखा रही थी इसलिए कि भगवान का चरण स्पर्श करें। प्रभु को पता चल गया कि जमुना जी इतने जोर से जो ऊपर आ रही हैं तो ये हमारा चरण स्पर्श करना चाहती हैं, तो उस सूप में से भगवान ने अपना चरण नीचे कर दिया। तो जब जमुना जी ने चरण स्पर्श कर लिया तो स्थिर हो गई। तब वसुदेव जी लेकर के नंद महाराज के घर पहुंचे। वहां पर भी सारे दरवाजे खुल गए। यशोदा मैया के बगल में सुला के वहां पे पुत्री को लेकर के वापस चले। उसके बाद भगवान रोने का नकल बनाने लगे, रोने लगे। यशोदा मैया को पता नहीं है। इतने में रोहिणी माता दौड़ के आई। उन्हें कहा, यशोदा यशोदा यशोदा, अरे तुम सो रही है, तुम्हारे बगल में बच्चा है और तुम इतनी बेसुध होकर सो रही है कि प्रसव होने पर भी तुमको पता नहीं चला कि तुमको बच्चा पैदा हुआ है। उठो उठो। फिर यशोदा मैया उठी, क्योंकि प्रसव तो हुआ ही नहीं था, कुछ उनको पीड़ा तो हुई नहीं थी, इसलिए यशोदा मैया ने देखा कि बगल में बच्चा सोया रो रहा है। यशोदा मैया उठ के कहा, अपने गोदी में उठाया। इतने में नंद महाराज को पता चला। नंद महाराज दौड़ते हुए आए और सब लोग भगवान की बधाई गाने लगे। सारा वहाँ पे गुरुकुल में जो है उनके गोकुल में बधाई बजने लगी। सारे गांव के ग्वाल बाल जुट करके और गांव की बधुएं और सारे गोपियां जुट करके गाने लगी। कृष्ण भगवान के जन्म का पर्व दिवस मनाने लगे। तो भगवान का जन्म इस प्रकार से हुआ। ऐसा नहीं कि भगवान नौ महीना पेट में रहे और गर्भ से निकल गए और उसके बाद उनका सारा कार्य। सुबह जब ही भगवान बाहर आ, जेल के बाहर निकले तो उनकी सारी शक्तियां जितने भगवान में होती है, बड़े आकार में होती है, उतने उनके छोटे आकार में सारी शक्तियां विद्यमान थी। ऐसा नहीं कि भगवान का बुद्धि और बल धीरे धीरे डेवलप हुआ था, क्योंकि हम लोग साधारण जीव का जन्म होता है तो धीरे धीरे उनका चलना शुरू होता है, धीरे धीरे ताकत आती है, धीरे धीरे शरीर का विस्तार होता है। लेकिन भगवान अपने सारे आयुध और शक्ति को लेकर के प्रकट होते हैं।
जशोदा मैया एक बार भगवान को अच्छी तरह से तेल फूले लगा करके सुला दिया था। इतने में एक राक्षस आया जिसका नाम शकटासुर था, वो बैलगाड़ी के रूप में आया। शकटासुर बैलगाड़ी के रूप में आकर के सोचा कि भगवान को दबा दूं। भगवान उस समय बिल्कुल छह सात दिन के थे, आठ दिन के। शकटासुर बैलगाड़ी कितनी बड़ी होती है उतने बैलगाड़ी के रूप में आया और सोचा कि यहीं पालने पर ही दबा दूं। लेकिन जैसे ही पालने पर वो गिरने की कोशिश किया, भगवान ने एक पैर के अंगूठे से टेक दिया उसको और आकाश में मंडराते हुए एकदम गिरा और टुकड़े टुकड़े हो गया। आप सोचिए कि छह सात दिन का बालक इतना कमाल कोई कर सकता है? भगवान का जन्म और कर्म दोनों दिव्य है, ये बहुत जानना जरूरी है। तो शकटासुर का वध भगवान ने किया और पूतना जब आई, काल को जहर लगा करके अपने स्तर में भगवान को मारने के लिए पिला करके उनको मार दूंगी, तो वो कैसा रूप बना करके प्रवेश किया। उस समय सारे गोकुल के लोग देखने आ रहे थे, नंद बाबा का बच्चा पैदा हुआ है, चलो दर्शन करें, सब देखने आ रहे थे। उसी भीड़ में वो पूतना भी सुंदर रूप बना करके घुस गई। पूतना जैसे उतरी तो मालूम पड़ रहा था कि इंद्रलोक से आ रही है, इतनी सुंदर थी। यशोदा मैया को या वहाँ के किसी लोग को ये शक नहीं हुआ कि ये कोई ऐसी छल करने के लिए राक्षसी आई है। लेकिन उसने अपने स्तन में कालकूट जहर लेकर के आई थी और भगवान को पिला के मारने के लिए आई थी और गई वहाँ पे भगवान को उठा लिया और संकोच से किसी ने नहीं बोला, वो खिलाने लगी। जैसे लोग दूसरे के बच्चों को उठा के लालन पालन करते हैं, ऐसे लेके उछल नाचने लगी। तो यशोदा मैया ने सोचा कि कोई राजा महाराजा की बहू होगी या बेटी होगी, ऐसा शक नहीं हुआ कि कोई ऐसी राक्षसी है, क्योंकि उसने रूप ही बहुत सुंदर बनाया था। तो नाचते नाचते भगवान को ले गया, भगवान भी खूब नाच रहे हैं उसके गोद में। नाचते नाचते आकाश में उड़ गई। आकाश में उड़ गई तब तो जसोदा मैया का जान निकल गया और उन्होंने जोर से चिल्लाया, अरे मेरे लाला को ले गई, ले गई, ले गई करके इतने में सारे लोग दौड़ने लगे। लेकिन वो भागने लगी, आकाश में भागने लगी तो उसके नीचे नीचे जैसे पक्षी के नीचे नीचे परछाई जाती है, ऐसे गोकुल के लोग दौड़ने लगे। इतने में राक्षसी ने अपना स्तन पकड़ा दिया भगवान को।
भगवान उसके स्तन को पीने लगे और अच्छी तरह से पी रहे हैं, लेकिन उसके साथ साथ उसके खून को भी पी लिया। जब वो खून बिल्कुल उसके शरीर में रह, नहीं रह गया तो निरस्त होके वो जमीन पर गिर पड़ी। चार जोजन में उसका शरीर गिरा था। महान विशाल काय की थी वो। जब गिरी तो बहुत जोर से आवाज हुआ। गोकुल के सभी लोग दौड़ के हुए आए। अब भगवान कृष्ण को सोचे कि भगवान तो खत्म हो गए होंगे। लोगों ने कहा कि लाला बचा नहीं होगा, लेकिन लाला उसकी छाती पर उसका स्तन तब तक पी रहे थे, मरने पर भी उसका स्तन नहीं छोड़ रहे थे। यशोदा मैया ने दौड़ के आया, अपने लाला को उठा के चूमने लगी। उन्होंने तो सोचा कि हमारे लाला को इसने क्या कर दिया होगा, क्या कर ले आकर के तमाम प्रकार का जादू टोना ये वो झराने लगी। और सब लोग आए देखने के लिए, लाला बच गया, लाला बच गया। और उसके शरीर को फिर टुकड़ा टुकड़ा करके जलाया गया, क्योंकि इतना बड़ा शरीर जलाने के लिए चिता चाहिए, चिता कितने जोजन में लगेगी, इसलिए उसके शरीर को टुकड़ा टुकड़ा किया गया और उसके शरीर को टुकड़ा टुकड़ा करके जला दिया गया। तो भगवान में ये ऐसी शक्ति होती है, वो हमारे में नहीं हो सकती है। इसलिए हम कभी भी भूल के भी भगवान की बराबरी नहीं करना चाहिए। फिर भगवान की लीला है कि एक बार जब छोटा सा ब-, छोटे से बड़े हुए तो सब ग्वाल की औरतें जाती थी दधी मक्खन बेचने के लिए, गोपियां तो उनके रास्ते में दधी मक्खन छीनते थे और खा जाते थे और ग्वाल वालों को खिलाते थे। ग्वाल वालों को खिलाते थे और पूरा उनका दधी और दूध जो था गिरा परा के छीट छाट देते थे। वो जा कर के वहाँ घर यशोदा मैया को लाना देती थी कि देखो तुम्हारा लाला इतना छोटा है लेकिन काम कितना बड़ा करता है, हम लोग के दही को छीट देता है और उन ग्वाल बालों को खिलाता है, सब तहस नहस कर देता है। आप सोचते हो कि बच्चा है लेकिन इसके काम देखोगे तो आपको आश्चर्य होगा। और हम लोग बेकाबू हो जाते हैं, ये ऐसा हिम्मत से काम करता है। एक छोटा सा बालक बड़ी बड़ी औरतों के हाथ से मटकी छीन ले, दूध दही खा ले और खिला दे तो आश्चर्यजनक बात है। लेकिन वो लोग जाकर के यशोदा मैया को विश्वास दिला रहे हैं, मैया तू झूठ मत मान, ये इतना शरारती है, इतना छोटा सा मत समझ, ये हम लोगों को परास्त कर देता है, हम लोग का दूध दही नष्ट कर देता है। यशोदा मैया हंस के कहती है, क्या रे तुमको घर में दूध दही की कमी है, अरे नंद बाबा के घर में नौ लाख गायें हैं, ये गौ, ये नौ लाख गायों में से जो गाय कम दूध देती है और मीठा दूध देती है, जैसे सुरभि आदि गाय हैं, उस गाय के दूध को मैं दही और माखन बनाती हूँ, तुमको इतना अच्छा से खिलाती हूँ, तो भी तुम जा कर के सड़क पर स्त्रियों को इस तरह से तंग करते हो और उनका दूध दही खा करके और तोड़ ताड़ के फेंक देते हो उनके मटकी। ये क्या नंद बाबा का इसमें तुम नाम बढ़ाते हो? बोला मैया नहीं, ये सब मैं कहाँ से कर पाऊंगा, मैं तो इतना छोटा कद से हूँ, ये सब हमें ऐसे ही आपको चिढ़ाने के लिए हमारी शिकायत आपके पास लेके आती है, इस बहाने मेरा दर्शन करने आती हैं। ऐसा कुछ नहीं है, मैं कुछ नहीं करता हूँ, लेकिन ये लोग हमारे दर्शन के लिए आते हैं। तो वो सब ग्वाल की बेटियां कहती हैं हाँ हाँ तो बड़ा अच्छा तेरा दर्शन करने आती हूँ। अरे तुम कितना शरारत करते हो, ये मैया नहीं जानती है, हम लोग कभी साक्षात तुमको पकड़ेंगे, ले आके मैया को दिखाएंगे तब पता चलेगा। अब तो तुम भाग के पहले आ गए यहाँ घर पे ना, और हम लोग तो पीछे पहुँचे हैं, इसलिए तुम अपनी माँ को सब भड़का रहे हो। तो एक बार सब गोपियों ने क्या किया, अपने अपने घरों में जो घर बनाते हैं, ऊपर दूध दही रखते हैं, रस्सी का बना के लटकाते हैं, उसमें एक एक घंटी बांध दिया कि जब ये चोरी से आएगा, माखन दही खाएगा तो घंटी में आवाज आएगी, तो हम लोग उठ करके इसको रंगे हाथ पकड़ लेंगे। कृष्णा अपने साथियों के साथ लेके पहुंचे उन लोगों के घर में, तो देख रहे हैं कि ये कमाल क्या है, आज की इनके सिक-, सिक्के में सब घंटी बंधी हुई है, और ये तो हम जैसे उतारना शुरू करेंगे, छीके बोलते हैं, छीके कई विध पाए, वो शिखर बोलते हैं, ऐसे गांव में लोग शिखर बोलते हैं, उस पर जो लटकाते हैं दधी वगैरह रखते हैं। तो भगवान ने सोचा कि आज मैं जैसे ही उतारना शुरू करूंगा, ये घंटियां बजने लगेंगी और ये सभी लोग जग जाएंगे, घर वाले हम लोगों को अंदर ही पकड़ लेंगे और बड़ी दुर्दशा होगी, हमारे साथी भी पकड़े जाएंगे। तो भगवान ने कहा अच्छा ठीक है, इन लोगों ने चालाकी किया है। तो भगवान ने कहा देखो घंटी, आज तक तुम लोग अपने मन से बजी हो ठीक है, लेकिन आज तुम लोग हमारे मन से बजना, जब तक मैं नहीं कहूं तब तक बजना नहीं। यह करके भगवान अपनी लीला शुरू कर दिए। तो भगवान सारे छीके पर से, उस पर शिकार पर से सारे मटके नीचे उतार लिए। तब तक तो घंटी बेचारी नहीं बजी, क्योंकि उसने भगवान को वचन दिया था कि नहीं बजेंगे। जब उतारने के बाद बांटने लगे सब ग्वाल बालों को। ये ग्वाल बाल रामावतार में ये भगवान के सैनिक थे, बानर थे। इन लोगों को भगवान राम के अवतार में कुछ खिला नहीं पाए थे। भगवान ने कहा था जब मैं कृष्ण का अवतार लूँगा उसमें तुम लोग को माखन दही दूध से पेट भर दूंगा। तो इन लोगों को जब बांटने लगे तो अच्छी तरह से लोग खा करके खुश हो रहे थे। तब जब भगवान ने सोचा कि हमारे गण लोग खा लिए हैं, तो जब वो खाना शुरू हो गया तो घंटियां बजने लगी। तो अरे भगवान ने कहा अरे तुम लोगों को मना किया था ना, तुम लोग क्यों बज रही हो? तो कह अरे प्रभु आपका भोग लगे और मैं न बजूं, आपके भोग के लिए ही बज रही हूँ। तो भगवान जो हैं अपनी लीलाओं को जब प्रकट करते हैं तो सजीव हो या निर्जीव हो, सब लोग उनके अनुकूल हो जाते हैं। फिर एक ग्वाल बालिनी ने जाके कंप्लेन किया कि आज तेरा कन्हैया ने बहुत उपद्रव किया है, आज तो रात को सबके घरों में घुस करके सबकी शिखर को तोड़ दिया है, सबकी मटकी को तोड़ दिया है। हम लोगों ने घंटी भी बांधा था, घंटियां कैसे नहीं बजी और इतने सावधानी से उतारा है उसने। और लास्ट में जब खा लिया खिला लिया तब घंटियां बजना शुरू हुई। इसके बाद हम लोग दौड़े तो भाग गए सब लोग। तो कृष्ण तो पहले से जाके यशोदा मैया के पास बैठे हैं और कह रहे हैं देखो आज फिर वो लोग आ रही हैं और तमाम झूठे झूठे इल्जाम हमको लगाएंगे, आपके पास ही मैं बैठा हूँ लेकिन आप देख लो उनका आने का ढंग कैसे कैसे वो लोग बात करती हैं। फिर वो लोग पहुँचे, नंदरानी नंदरानी देखो देखो आपका बेटा आज फिर से उपद्रव किया है। अरे आज तो देखो हम लोग को रास्ते में रोज घटता था, आज तो हम लोगों के घरों में घुस करके रात को साथियों के साथ हमारे सारे मटकी तोड़ा है, मक्खन दूध जो कुछ खाया है, दही खाया, सब फेंक दिया है। और हम लोग घंटी बांधा था, घंटियां भी नहीं बजी। और क्या इसने जादू कर दिया, घंटी का काम बजना है लेकिन वो तक वो तक बजी ही नहीं और हम लोग जाग भी नहीं पाए, सारा नष्ट कर दिया इसने। यशोदा मैया ने कहा भैया देखो ये तो यहाँ बैठा है और तुम लोग कह रहे हो कि इतना इतना सारा उपद्रव करके आया है। यशोदा मैया उनको कह रही कि देखिए आप लोग इल्ज़ाम लगा रहे हो लेकिन कोई सही साबुत नहीं है। तो उसमें से एक ग्वालिन ने कहा कि ठीक है मैया, मैं इसका साबुत तुम्हें दूंगी। तो भगवान ये चाहते भी कि, कि ग्वालिन बहुत परेशान हो गई हैं, बार बार उलाना लेने पर ये झूठा हो जाती हैं और मैं सत्य हो जाता हूँ, चलो एक बार इनका हाथ में पकड़ा ही देता हूँ। तो यशोदा मैया ने कहा अच्छा अभी तुम लोग अगर साक्षात इसको पकड़ के लाओगे तो मैं इसको जरूर दंडित करूंगी। तो उस दिन रात को भगवान कृष्ण गए और उन लोगों का ऊपर से उतार करके खाने लगे। इतने में जिसने चैलेंज करके आई थी कि तुम्हारे बेटे को हाथ, रंगे हाथ पकड़ के लाऊंगी, तो आकर के उसने कृष्ण को पकड़ लिया और कृष्ण पकड़ा गए और खूब उनको खींचते हुए ढकेलते हुए ले आ रही है यशोदा मैया के पास। और वो ये नहीं देख रही है कि किसको पकड़ी हूँ। भगवान तो बहरूपिया है, कृष्ण ने वहां रूप बना दिया उसके ही बेटे का, और वो खींचते खींचते आ रही, चल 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 कर, वो माँ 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 कर रहा है, माँ मैं हूँ मैं हूँ, लेकिन वो गुस्सा में कुछ देख नहीं रही है। वो खींचते हुए खींचते हुए यशोदा मैया के दरवाजे पे पहुंच गई। तो कृष्ण वहां बैठे हैं, कह रहे मैया देख, तुम मेरे को हमेशा झूठा बोलती है ना, देख इस औरत पगली का, अपने ही बेटे को घसीटते हुए ले रही, सोच रही मुझे पकड़ के लाए और मैं तेरे पास बैठे हूं। जब वहां पहुंची तो बोलती है अरे ये जसोदा, ये जसोदा देख, आज तेरे लाला को पकड़ के लाई हूं, और आज तो ये झूठ नहीं बोल सकता ना, आज तो मैं साक्षात इसको प्रत्यक्ष पकड़ी हूं और इसको तुम्हारे पास लेके आई हूं, आज ये कौन बहाना करता है मैं दिखाती हूं इसको। यशोदा मैया ने कहा कि अरे पगली, जिसके बारे में बोल रही हूँ तो यहाँ बैठा है, तेरे हाथ में कौन है? तो अब अपने हाथ में देख रही है उसका बेटा। अरे बोलती मेरी मती मारी गई है क्या, मैं तो देख के जानबूझ को कृष्णा को पकड़ा था और ये कब मेरा बेटा बन गया। जसोदा तुम्हारा बेटा जरूर कोई जादूगर है। यशोदा मैया हंसने लगी, वो जादूगर है कि तू पागल हो गई है, अपने बेटे को घसीटते घसीटते ले आ रही जैसे दुश्मन को कोई ले आ रहा हो। तो ग्वालिन कह रही कि नहीं रे, ये तेरा बेटा ही मैंने पकड़ा था, लेकिन ये रास्ते में कैसे बदली हो गया मुझे पता नहीं है, और मैं सच में दुश्मन की तरह इसको खींच के ला रही हूँ, ये मैंने थोड़ी सोचा मेरा बेटा है, और इसकी तरफ तो मैं तुम्हारे घर के पास आकर के देखा। तो बोला देखो अभी क्या होगा, अभी तो मेरा बेटा सत्य हो गया। तो भगवान ऐसी ऐसी लीलाएं ब्रज में किए हैं और जो साधारण जीव नहीं कर सकता है। तो आज बहुत सी लीलाएं बोलना था लेकिन समय का अभाव है, भगवान का पट खुला, आप लोग दर्शन के इच्छुक हैं तो यहाँ पे हम बंद करते हैं। श्री श्री राधा रास बिहारी भगवान की, गौर निताई भगवान की।